बारत मता की मेरे साथ बोलिये बारत मता की क्यों भई कुमार गाट वालों की आवाज को क्या हो गया है 400 पार करना है या नहीं करना है मोदी जी को फिर से प्रदान मंत्री बनाना है या नहीं बनाना है तो ऐसी आवाज नहीं चलेगी दोनों हाथ उठाइए उठाईए दोनों हाथ विजय के संकल्प का मुठी भींचिये और प्रचन्द वाद से बोलिए बारत मता की बारत मता की मंच परुपस्तित त्रिपुरा के लोग प्रिय मुख्यमंत्री डाक्टर मानिक साजी हमारे राजा साब और मेरे मित्र तिप्रा मोथा के अध्यक्स महोदय मेरे साथ आये हुए हमारे दोनों प्रत्यासी पस्चिम त्रिपुरा से विपलाई कुमार देवजी विपलावजी खड़े हो जाईये जरा और पूर्वी त्रिपुरा से महाराणी कृति सिंग जी हमारे प्रदे सद्यक्स महोदय श्री टिंकु रोय श्री सुधान सुधास हमारी ट्राइबल मंत्री आगया हो चक्मा जोर से ताली बजाओ सेंटर ना चक्मा के लिए सबी लोग हमारे तिप्रा मोथा के साथी अनिमेश देवबर्मा जी अनिमेश जी खड़े हो जाईये आप सुक्लचरण नेते नोतिया जी हमारी नेत्री भारत सरकार में मंत्री बहन प्रतिमा भवमिक जी और आज कुमार गाट की इस भूमी पर आये हुए प्यारे भाईो बहनों माताओ और मेरे जिगर के टुकडे जैसे युवा मित्रो आप सभी को नमसकार मुझे बरोबर याद है 2017 का डिसेंबर मा होगा और मैं यहाँ पर त्रिपुरा मुक्ति के लिए पहली रेली करने आया था और यहीं से त्रिपुरा को कॉम्मिनिस्टों से मुक्त करने की सुरूआत की थी और आज इस महान त्रिपुरा की जन्ता ने इतने सालों के कॉम्मिनिस्ट चाशन को समाप्त करकर त्रिपुरा में मोदी जी पर भरोसा करकर विकास का एक नया रास्ता चुनने का काम किया है मित्रों मैं जब यहाँ आया हूँ तब सबसे पहले मा त्रिपुरा सुंद्री को बाबा गरिया मंदीर को और सभी देवी देवताओं को प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुआत करना चाहता हूँ मैं यहाँ आया हूँ तब विनम्र साशक और जिनके मन में देश और जन्ता के अलावे कुछ नहीं था ऐसे महराजा वीर विक्रम मानिक किसोर जी को भी मन पुरुवक प्रणाम करना चाहता हूँ इतने सालों से कौमिनिस्टों ने महराजा वीर विक्रम मानिक किसोर जी को केवल और केवल भुलाने का काम किया नरेंद्र मोदी जी ने इनके नाम पर त्रिपूरा के एरपोर्ट देकर बड़ी मूर्ती प्रस्तापित करकर उनको चीर स्मरण करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है और मित्रों अभी अभी आपने पद्मपुरस्कारों का सुची देखा होगा सत्राम रियांग और बेनी चंद्र जमात्या हमारे दो ट्राइबल भाईयों को पद्मपुरस्कार देकर मोदी जी ने ट्राइबलों का सन्मान बढ़ाने का काम किया है भाईयों और बेनों नरेंद्र मोदी सरकार ने आदिवासियों के सन्मान के लिए सुरक्सा के लिए और समावेसी विकास के लिए देश भर में नकेवल विकास के काम चलाए है उनको साथ में रखने का काम किया है एक कॉंग्रेस और कॉमिनिस्ट सालों तक सासन करते रहे एक भी आदिवासी बेटा बेटी को देश का राष्ट्रपती नहीं बनाया आजादी के 75 साल बार पहली बार नरेंद्र मोदी जी ने ओरिशा के घरीब आदिवासी की बेटी द्रवपती जी मुर्मू को महा महीम द्रवपती मुर्मू बनाकर आदिवासीों का सन्मान करने का काम किया है सेंकडों करोडों रूपया खर्च करकर आदिवासी पुर्वज हमारे जो देश के लिए काम करे उनके मुज्यम बन रहे हैं और मैं आज बताना चाहता हूँ हर मुज्यम में हमारे राजा साब का प्रतिमा भी है यह हम सब के लिए घौरों का विशय है भाई और बेनों जन जाती है मत्राले में ट्राइबल मंत्राले में पहले 24,000 करोड उपय का बजेट था मेरी बाद ध्यान से सुनना इतने बड़े देश के ट्राइबल आबादी के लिए सिर्फ 24,000 करोड था नरेंद्र मोदी जी ने एक लाग 25,000 करोड का बजेट ट्राइबल मंत्राले का किया है और एक लव्य मोडेल स्कूल 75 साल में 70 साल में सिर्फ 90 बने थे मोदी जी के पांच साल में 740 एक लव्य स्कूल बढ़ाने का काम हमने किया है भाई और बेनों त्रिपुरा पहले विपलव देव जी और अब डॉक्टर मानिक सा के नेत्रुत में विकास के रास्ते पर आगे बढ़ पड़ है आज सुबे ही राजा साब भी बैठे थे टूरिजम, कनेक्टिविटी, एर कनेक्टिविटी, स्वास्त, नौकरियां और इंफ्रास्ट्रक्चर हर छेत्र में नरेंद्र मोधी सरकार की प्रायोरिटी हमारा तिपुरा है और मैं आज बताने जा रहा हूँ तिपुरा में भी हमारी प्रायोरिटी हमारा ट्राइबल एरिया भारत सरकार का प्रायोरिटी है भाई और बेनो अभी अभी हमने एक एग्रिमेंट किया है भारत सरकार, तिपुरा सरकार और राजा साब के साथ तिप्रा मोथा के साथ एग्रिमेंट के लिए धेर सारी चीजे बोली जा रही है मगर मैं आज आपको बता कर जाता हूँ आपकी सभी समस्याओं का समाधान उस एग्रिमेंट में है मुझ पर भरोसा करिएगा एक कॉम्बनिस चहर गोलने का काम तिप्रा की जाती और जन जाती दोनों के बीच में सांती रहे दोनों का विकास हो और संगर्स की जगे विकास के नारास्ते पर तिप्रा आगे बढ़ पड़े इसका एग्रिमेंट में पूरा ध्यान रखा गया है ए राजा साब है तो राजा मगर बन्ये से भी ज्यादा चतूर है भाई छोटी छोटी चीज पर आपकी सभी हितों का ध्यान उन्होंने रखा है और मोदी जी ने इसको आसिरवाद देने का काम किया है भाई और बेनों मोदी जी ने देश भर में दो करोड 94 लाग गरीबों के घर बनाए इसका सबसे बड़ा फाइदा एस्टी लाभार्थियों को हुआ है 21 प्रतिसत घर एस्टी को मिले 14 करोड टॉयलेट बनाए 70 करोड लोगों को 5 किलो चावल प्रतिमा प्रति व्यक्ति मुप्त में दिया जाता है त्रिपुरा वालों आपको मिलता है या नहीं मिलता है जरा बताओ तो भै चावल आता है ना हरे के घर में घैस का सिलिंडर भेदने वाले हैं और नए तिन गरोड घर मोदी जी ने वादा किया है बाद में कोई भी ट्राइबल हमारा घर बगेर का नहीं रहेगा यह मोदी का गैरेंटी है भाईयो मोदी का गैरेंटी सब रूम रेलवे स्टेशन को एक्स्ट्रेंड किया गया तेईस ट्रेने अब चल रही है अगर तला अखोरा रेलवे लाइन को आगे बढ़ाने का काम किया और एक हाईवे ही था कौम्मिनिस्टों के तीस साल के सासन में अब त्रिपुरा में नो हाईवे बनाने का काम नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है विद्याजोती स्कूल को सिबी एसी में लिया बमूतिया में सेंट्रल संस्कूल इन्युवर्सिटी बन रही है नरसीगड में अंतराष्टिय क्रिकेट स्टेडियम बन रहा है जिस से IPL और राष्टिय मेच भी यहाँ आएगी सब रूम के अंदर 1550 करोड के खर्चे से जलेफा में स्पेश्यल इकोनोमिक जौन बन रहा है जहां इंड़स्ट्री भी आएगी रोजगारी भी आएगी और अपने अकेले त्रिपूरा में 87,000 लगपती दिदी है मोदी जी ने और 3 करोड लगपती दिदी बनाने का रक्स रखा है अकेले त्रिपूरा में 3,500,000 लगपती दिदी बनेगा और आज 140 करोड से एक अनूठा इनिटी मॉल भी बनाने का काम त्रिपूरा के अंदर हुआ है भाई और बेनों कॉम्मिनिस जहां जहां गए वहां क्या छोड़ा गरिबी, भुकमरी, स्वास्त का भाव, सिक्सा का भाव और युवाओ के हाथ में बंदूख थमाने का काम एक कॉम्मिनिस पार्टी ने किया और भारतिय जन्ता पार्टी के नेता नरेंद्र मोदीजी ने युवाओ के हाथ में लैप्टॉप पकड़ाने का काम किया है पूरे नौर्थ इस्ट के अंदर दस से ज्यादा समझोते करकर सभी ट्राइब को दस सजार युवाओ के हाथ में से हतियार छुडा कर उनको मेंस्ट्रिम में लाने का काम भारतिय जन्ता पार्टी और नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है भाई और बैनों मैं आज त्रिपुरा में कहना चाता हूँ हमारे ब्रू और रियंग भाई इनके परिवार 40,000 लोग नर्क की जिन्गी जी रहे थे नरेंद्र मोदी सरकार ने सभी ब्रू रियंग को अच्छे गाउं बसा कर दिये और उनके जीवन के अंदर उजियारा लाने का काम भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने किया भाई और बेनों ये कॉम्मिनिस्ट यहां आते हैं कॉंग्रेस वाले आते हैं मैं आज त्रिपुरा के कॉंग्रेस और कॉम्मिनिस्ट नेताव को पूछने आया हूँ दस साल आपकी सरकार थी सोनिया मनमोहन की सरकार थी आपने त्रिपुरा को क्या दिया हर दस साल में आपने 40,183 करोड रुपया दिया और मोधी जी ने एक दस साल में 40,000 करोड के सामने 98,000 करोड रुपया देने का काम मोधी जी ने किया है इसके साथ साथ 20,000 करोड के इंफ्रास्ट्रक्चर, 17,000 करोड सडक के, 2,000 करोड रेलवे के और 1,000 करोड एरपोर्ट का किया है और भाई और बेनों, मोदी घेरंटी की बात मैं करना चाता हूँ, कोई भी व्यक्ति हो, गरीबो दनवान हो, 70 साल की उपर के सभी नागरिकों को, 5 लाग तक का सभी स्वास्त का खर्चा, अब भारतिय जन्ता पार्टी उठाएगी नए 3 करोड घर बनाए जाएगे, गरीबो के घर में नल से जल आया है, ऐसे ही पाईप से गैस पोचाने का काम भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार करेगी घरीब के घर पर सूर्य बिजली का उपकरन लगाकर उसका बिजली भी माप करने का काम करेंगे, 3 करोड लगपती दिदियां भी हम बनाएगे भाईयों और बेंडों, हम आपका असिरवाद मागने आये हैं, इलाल भाईयों ने सालों तक जाती और जन्जाती को जगड़ा कराये आपकी 20 की 20 सिटे लेकर विकास के नाम पर बीग जीरो किया है मैं आपको कहता हूँ, मोदी जी पर भरोसा करकर कमल के निसान पर वाट दिजे, आने वाले दिनों में संपून त्रिपुरा वेश्ट हो या इस्ट हो हम उसको विक्सीत राज्य बनाने का कमिटमेंट करते हैं, मित्रो कमिटमेंट करते हैं पर ट्राइबल भाईयों को इस सन्मान की बात करते हैं, ट्राइबल संस्कूरूती की बात करते हैं घुस पेट अब तक किस ने होने दी? कॉमिनिस्टों ने होने दी, कॉंग्रेस ने हो दिन दी नरेंद्र मोधी सरकार ने बाड को पूरी करने का काम करकर घुसपेट को रोकने का नब्बे प्रतिसत काम किया है मोधी जी को तीसरा मौका दिजिए सत प्रतिसत घुसपेट वहां से रुख जाएगी ये मोधी का गयरंटी है मित्रो मोधी का गयरंटी भाईयों बेहनों महराजा विक्रम देव का हमारे त्रिपुरा पर बहुत बड़ा उपकार है आज भारतिय जनता पार्टी ने आगे आईये जराब इनके ही परिवार से कुरुतिदेव सिंग जी को टिकिट दिया है मैं आपको अपिल करने आया हूँ कुरुतिदेव सिंग जी को समर्थन करकर नरेंद्र मोदी को समर्थन करी कुरुतिदेव सिंग जी के सामने बटाया दबाया हुआ हर बटन सीधा आपका वोट नरेंद्र मोदी को मिलने वाला है मोदी को प्रधान मंत्री बनाने वाला है मुझे बताओ 26 तारीक को कमल के निशान पर बटन दबाएंगे क्या जरा जोर से बुले दबाएंगे भाधपा को जिताएंगे कुरूतिदेव सिंग जी को जिताएंगे मोदी जी को तीसरी बार प्रधान मंत्री बनाएंगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए, उठाइए दोनों हाथ विजय के संकल्फ की मुठ़्िवीचे और प्रचन्द वाज से भुलिए भारत मता की भारत मता की बारत मता की वनदे वन्दे वन्दे आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद मननियों ग्रिह मंत्री अमिद भाई साजिगे अमरा उनार मुल्लवान बप्तव शुनलाम 2017 साले उनिये स्चिलेन एवां ध्रिपुरा तेके CPM एखां तेके मुक्त हाये स्चिलो